Good morning class six. Now this is a chapter number four in history part two. Granaries की बात करते हैं। ग्रेनरीज माने होता है भंडार। देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा लार्ज ग्रेनरीज पाई जाती थी, भंडार पाया जाता था मोहनजोदाड़ो में, लोथल में, कालीबंगा में, हड़प्पा में, जिसको स्टोर किया जाता था ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। जो ब्लैक एंड और चैरेट ग्रेन्स होते थे उनको भी इसी भंडार में शामिल किया जाता था। ये इंडिकेट करता है कि जो हड़प्पन है उस, उस टाइम पर जो हमारा फूड ग्रेन था उसका प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा था और यहाँ पे टैक्स भी कलेक्ट होता था in the form of the food grains, ठीक है ना। Life of people, life of people की बात करते हैं तो इकोनॉमिक एक्टिविटी और ऑक्यूपेशन की बात आएगी इसमें। जो सिटीज़ थे वो काफ़ी ज़्यादा बिजी रहते थे अपनी एक्टिविटीज़ के अंदर। क्राफ्ट जो क्राफ्ट थे वो अपना ऑक्यूपेशन अलग देखते थे, ठीक है ना। मतलब क्राफ्ट से भी काफ़ी लोग लिंक आउट थे। जो पोट्री मेकिंग थी वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पेशलाइज थी क्योंकि यहाँ के लोग को पोट्री मेकिंग बहुत अच्छे से आती थी। Variety of pots, different designs, different shapes यहाँ पे सब कुछ मिल, मिलता है, पाया जब भी जाता है। जो मेटल वर्क था वो यहाँ पे हाईली एडवांस क्राफ्ट हुआ करता था। कॉपर और ब्रॉन्ज यहाँ पे यूज होते थे टूल्स बनाने के लिए, वेपन्स बनाने के लिए, ऑर्नामेंट्स और वेसल्स बनाने के लिए। जो ब्रॉन्ज स्टैचूज हैं डांसिंग गर्ल के, वो भी यहाँ पे एक्सप्रेस किए जाते थे और वो जो स्किल्स आई वो हड़प्पा, हड़प्पन क्राफ्टमैनशिप्स के थ्रू आई थी। जो मेकिंग, जो गोल्ड बनाया जाता था, सिल्वर की ज्वेलरीज बनाई जाती थी, उनको भी, वो भी काफ़ी सुंदर बनाई जाती थी, जिसकी, जिसके लिए उनकी प्रशंसा हमेशा होती थी। उसके बाद बीड मेकिंग, ये हमारी एक दूसरी स्पेशलाइज क्राफ्ट थी बीड्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी। Different different variety of material इसमें यूज़ किया जाता था। इसमें स्टोन्स आते थे जैसे carnelian, jasper, crystal, metal like the copper, bronze, gold, shell और बेक्ड क्ले, टेराकोटा, शील। ये हमारे अनदर टाइप के स्पेशल कंट्रीब्यूशन थे जो कि सिविलाइजेशन में यूज़ होते थे। इसके अलावा ये फ्लैट रेक्टेंगुलर ऑब्जेक्ट्स बनाई जाती थी, इन, इसमें क्ले को बंद कर लिया जाता था, ठीक है ना। टेराकोटा, उसके बाद जो टेराकोटा है वो हमारा टेराकोटा मतलब एक तरह से हमारी मिट्टी होती थी, चीनी मिट्टी, जिससे कि हमारे बर्तन बनाए जाते थे और बर्तनों पे हमारी छपाई होती थी, ठीक है ना, तो उसको ही बोला जाता है।
टेराकोटा मतलब आ, मतलब एक ऐसी मिट्टी जिसको बनाने के बाद उसे आ, पकाया जाता है, ठीक है ना। ये जो मैंने आपको बताया वो फैनिस का बताया है, ठीक है। जो टेराकोटा है वो हमारे रेड रेडिश ब्राउन क्ले होती थी जिसको कि पॉट या टॉय बनाने के बाद उस मिट्टी को पकाया जाता था, ठीक है ना। जो फैनिश फैन फैनिश थी वो हमारी मैन मेड मटेरियल हुआ करता था जिसे बाद में चमकदार बनाया जाता था, ठीक है ना। मतलब काफ़ी शाइनिंग ग्लास सरफेस की तरह उसे चमकदार बनाते थे जिसे कि लोग आकर्षण के कारण उसे खरीदा करते थे। और एनिमल्स की कार्विंग भी हुआ करती थी, एनिमल्स की चीज़ें भी बनती थी। प्रोबेबली यहाँ पे जो मर्चेंट्स हुआ करते थे, ट्रेडर्स हुआ करते थे, वो अपने सामानों पर अपनी स्टैंप लगाते थे, ठीक है ना, जो भी बेचते थे वो। इसके अलावा कॉटन वीविंग, कॉटन वीविंग भी काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस में आई। Splendour wove to spring thread, यहाँ पे क्या जो स्प्लेंडर था उससे हमारे थ्रेड को क्या किया जाता था, बनाया जाता था, और वो हड़प्पन साइट पे पाया गया है। इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबली हमारे थे जो क्राफ्टमैन थे वो स्पेशलाइज होते थे किसी पर्टिकुलर क्राफ्ट के अंदर, ठीक है ना। ये जो अकाउंट था वो हमारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, ठीक है ना, क्योंकि क्राफ्टमैनशिप का वर्क यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी था और अच्छा चल भी रहा था। ट्रेड्स की बात करते हैं, ट्रेड्स और कॉमर्स की बात करेंगे तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स थे उस टाइम के। हड़प्पन में जो ट्रेड होता था वो रॉ मटेरियल का होता था, कच्चे माल का हुआ करता था। फिर उसके बाद कॉपर आया जो कि राजस्थान से आया, उमन आई जो कि वेस्ट एशिया से आई, टिन आई जो कि जिसे ब्लेंड किया जाता था कॉपर के साथ और मिला के ब्रॉन्ज ब्लेंड किया जाता था कॉपर के साथ, और इससे उसके बाद फिर हमारा ब्रॉन्ज आया जो कि अफगानिस्तान से और ईरान से आया। गोल्ड आया हमारा कर्नाटका से जिसके प्रीसियस स्टोन्स बनाए जाते थे गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान में। ठीक है, अब शील जो है हड़प्पन कल्चर की वो यहाँ पे मेसोपोटामिया में मिली है, जो कि इंडिकेट करती है कि ट्रेड जो था, वो जो बिजनेस था वो काफ़ी ज़्यादा दूर तक फैला हुआ था और लोगों के बीच में था। डॉकयार्ड्स जो है वो यहाँ पे लोथल में पाए गए हैं, जो जहाँ पे कि बोट और शिप्स बोट और शिप्स समुद्र में मिले हैं, ठीक है ना। और ये जो है वो ट्रेवल करते थे रिवर चैनल के बीच में, मतलब जो भी सामान जा रहा है वो रिवर चैनल से होकर जाता था, ठीक है ना। जो भी लोडिंग हो रही है, अनलोडिंग हो रही है, वो कहाँ से जाएगी, रिवर के होते हुए तो ट्रेड हुआ करता था पुराने ज़माने का, तब ये तब ये रोड्स और ट्रेन्स कहाँ होती थी? नहीं होती थी तो रिवर के थ्रू ही सारा होता था। एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाना या जहाँ भी जाना है तो थ्रू द रिवर चैनल ठीक है ना? इसके अलावा जो लार्ज नंबर ऑफ़ पीपल्स हुआ करते थे वो टाउन्स में रहते थे। इनको फ़ूड सप्लाई करना पड़ता आ, मतलब इनके पास फ़ूड सप्लाई होता था। जो फार्मर्स थे वो अपनी क्रॉप्स ज़्यादा उगाते थे। और जैसे जले हुए चने हुए वो हमारे हड़प्पन साइट्स पे मिले हुए हैं जिसमें wheat barley lentil sesame millet millet जो है वो हमारी गुजरात की साइड से पाई गई है। फ़ूड प्रोडक्शन की बात करते हैं। टू मेन काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े जो सिटीज़ थे, जो फार्मर्स थे, जो गाँव में रहते थे, वो क्या करते थे, ज़्यादा क्रॉप्स उगाते थे, जिससे कि वो सप्लाई कर पाए सिटीज़ में अपने क्रॉप्स की। ठीक है ना? जिससे कि शहर वाले लोग भी खाना खा पाए। इसकी वजह से वो लोग ज़्यादा प्लांट्स लगाते थे। हड़प्पन में wheat barley pulses peas rice linseed mustard ये सब पाया गया है। जो टॉप मॉडल्स जो टॉप मॉडल्स थे मतलब खेती उगाने के जो सबसे अच्छे मॉडल्स हुआ करते थे, उसमें हमारी काफ़ी ज़्यादा साइट्स आते हैं, जिसमें हड़प्पन भी है, जहाँ पे फ़ार्मिंग जो फ़ार्मिंग की गई थी, उसके अवशेष पाए गए हैं। इसके अलावा हमें ये भी जानने को मिलता है कि जो प्रोसेस है हमारी इरिगेशन की, उसके लिए ये लोग पानी को स्टोर करते थे और जब भी फ़ील्ड को ज़रूरत होती थी तो वहाँ पे सप्लाई कर देते थे। एनिमल्स बोन्स भी यहाँ पे पाई गई हैं हड़प्पन की साइट्स में, जिससे कि ये पता लगाया जा सकता है कि जो कैटल्स हैं, शीप, गॉड, बफेलोस, पिग, ये लोगों का उस टाइम पे डोमेस्टिकेशन हुआ था। ये पालतू जानवर हुआ करते थे जिनका, जिनको पाला जाता था, जिनसे दूध वगैरह लिया जाता था, अपनी नीडेबल चीज़ें। इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं। देखिए, जो एडमिनिस्ट्रेशन था यहाँ का जैसे कि आपको पता होगा कि कैसे एक्टिव और कॉम्प्लेक्स सिविलाइजेशन थी, जिसमें बहुत सारे सिटीज़ के नाम गवर्न हुए हैं। जब हम ट्रेडिंग की बात करते हैं, ट्रेडिंग यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जिसकी वजह से जो सिटीज़ थे वो हमारे प्रशासन जो था वो कमेटी के थ्रू चलता था, ठीक है ना। जो रिच मर्चेंट्स थे वही हमारी कमेटी में शामिल हुआ करते थे। एक स्टोन स्टैचू भी पाया गया है आर्कियोलॉजी के थ्रू, जो कि ये बताता है जो लेबर थे वो हमारे प्रीस्ट किंग हुआ करते थे। जो प्रीस्ट थे मतलब पुजारी थे, वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते थे हमारे एडमिनिस्ट्रेटिंग द सिटी. सिटी के प्रशासनिक कार्यों में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया करते थे हमारे पंडित लोग। जो वैरायटी ऑफ टास्क थे, ठीक है ना, बहुत सारे तरह के टास्क, जैसे ट्रेड हुआ, कलेक्शन ऑफ टैक्सेस हुआ, maintenance of law and orders हुआ, ठीक है ना, ये हमारा प्रशासन देखता था। लोकल सोशल क्लासेस की बात करते हैं।
प्रोबेबली जो हमारी सोसाइटी थी वो डिफरेंट क्लासेस के अंदर आती थी। जो रूलिंग क्लास थी, जो ruling class consist of the rich merchant, जो रूलिंग क्लास है उसमें हमारे रिच मर्चेंट्स आते थे, प्रीस्ट आते थे, जिनके पास काफ़ी ज़्यादा पावर थी जिसे वो इंजॉय करते थे, ठीक है ना। इनके पास विशेष अधिकार थे जिसकी वजह से ये सिटाडेल में रहते थे, गढ़ में रहते थे, ग्रुप में रहते थे। द प्रोड्यूसिंग क्लास, जो प्रोड्यूसिंग क्लास थी उसमें हमारे क्राफ्टमैन, मर्चेंट्स, स्क्राइब्स जो कि लोअर टाउन्स में रहते थे वो आते थे। The class of the labour and the peasant, जो यहाँ पे फार्मर्स आते थे जो कि फूड प्रोड्यूस करते थे, जो कि गाँव में रहते थे और सिटीज़ के आसपास रहते थे। जो लेबर है, जो लेबरर थे वो हमारे काफ़ी हार्ड फिजिकल वर्कर्स होते थे जो कि छोटी-छोटी झोपड़ियों में रहते थे और सिटीज़ के आसपास लगे हुआ करते थे। एंटरटेनमेंट की बात करते हैं। एंटरटेनमेंट जो हड़प्पन पीपल है हमारे, उन, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिविटी की, जिसकी वजह से जो चिल्ड्रन थे वो एम्ब्यूज करते हुए यहाँ पे दिखे। बहुत सारे टॉयज़ वगैरह, small clay cart, animals figures, marbles, rattles, dolls, whistle, ये सब यहाँ पे पाए गए हैं। इन, इनका एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है गेम्स को लेके, ठीक है ना, क्योंकि पुराने ज़माने में भी गेम्स खेले जाते थे जो कि कहीं ना कहीं हमारे मॉडल गेम से सिमिलर हैं। बहुत सारे जो टेराकोटा टॉयज होते थे उन्हें भी यहाँ पे ढूंढा गया है, एक्सकेवेशन मतलब पाए गए हैं हमारे हड़प्पन साइट्स पे। स्क्रिप्ट की बात करते हैं, जो हड़प्पन थे उन्होंने, उनको ज़रूरत पड़ा कि वो स्क्रिप्ट लिखे, वो कुछ लिखे, ठीक है ना, इसलिए उन्होंने अकाउंट्स बनाए, ठीक है ना, उन्होंने लॉज लिखे, रूल्स लिखे, रेगुलेशंस लिखे। स्क्रिप्ट जो है वो फाउंड हुई थी हमारी enclaved on the shield, seals पे पाई गई थी। जो हड़प्पन की साइट, हड़प्पन की जो स्क्रिप्ट है वो पिक्टोग्राफिक है, ठीक है ना, एक मतलब पिक्चर्स है जिसमें साइन बने हुए हैं, ठीक है, जिसे कि रिप्रेजेंट किया गया है आइडिया से, ऑब्जेक्ट से और वर्ड से। ये जो स्क्रिप्ट है उससे जो मतलब निक, आ, मतलब अभी तक नहीं निकाल पाए हैं, ठीक है ना, बट इतना, इतनी ज़रूर लिमिटेड इंफॉर्मेशन मिली है इस सिविलाइजेशन से रिलेटेड कि कुछ ना कुछ जानकारी वहाँ पे ज़रूर अवेलेबल है। रिलीजन की बात करते हैं, यहाँ पे बहुत सारे रिलीजन थे पुराने टाइम पर भी, जिसमें हिंदुज़्म हमारा मेन था। ये बिलीव करते थे कि जो हड़प्पन है वहाँ पे वो आ, वोमेन गॉडेस की पूजा होती थी, मदर गॉडेस की पूजा होती थी, ठीक है ना। जो क्ले की इमेज बनाई जाती थी वोमेन्स की, उनको यहाँ पे पाया गया है। कुछ सील भी पाई गई हैं हड़प्पन में मेल गॉड्स की, जिनके आसपास हमारे एनिमल्स की फिगर बनी हुई है, टाइगर, डायनासोर, बफेलोस, ठीक है, एलिफेंट। जो हमारे हिस्टोरियंस हैं वो बिलीव करते हैं कि अर्लियर टाइम पर हमारी शिवा की इमेजेस मिली हैं, पशुपति की इमेजेस मिली हैं, ठीक है ना, जिनका मतलब है लॉर्ड ऑफ एनिमल, जो कि भगवान, जानवरों के भगवान होते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा इंडिया में आज भी पीपल के पेड़ को पूजा जाता है, धार्मिक उसका काफ़ी महत्व है। हड़प्पन में भी ये चीज़ बिलीव में आई है कि बहुत सारी चीज़ें शील पर बनी हुई है, पाई गई है, मतलब फोटोग्राफी है, चित्रण है। जो पीपल का ट्री है उसका पूजा किया जाता था और कुछ लोग ताबीज़ और तावजी बना के भी यहाँ पे पहना करते थे। इसके अलावा जो लोग हैं उन्होंने देखा है कि भाग्य पर भी भरोसा करते हैं, चीज़ों को टालते नहीं हैं, अगर टालते हैं तो बैड लक में आता है। जो ग्रेव्स हैं, जो ब्यूरियल साइट्स हैं, वहाँ पे भी काफ़ी सारे अवशेष मिले हैं जो कि ये इंडिकेट करते हैं कि बिलीव करते थे वो लोग लाइफ के अंदर, डेथ के अंदर, कि मरने के बाद भी लाइफ होती है। जो ग्रेव्स हैं वहाँ पर पाया गया है कि आर्टिकल्स मिले हैं, मतलब जो लोग मर जाते थे वो उनको उनकी डेड बॉडी के साथ कपड़े, ज्वेलरी, खाना पीना ये सब लोग रख दिया करते थे, ठीक है ना, जिससे कि अगले जन्म में उनको ये सारी चीज़ें मिले। डिक्लाइन ऑफ द सिविलाइजेशन, अभी डिक्लाइन कैसे हुआ? जो सिविलाइजेशन थी वो निखरी हमारी 2500 से लेकर 1500 बीसी तक, कम से कम 1500 बीसी में हमारे काफ़ी ज़्यादा साइन ऑफ मतलब मुसीबतें आने लग गई, जिसकी वजह से लोगों ने सिटीज़ को छोड़ना शुरू कर दिया। रॉ मटेरियल जो था उसको बाहर बेचना बंद कर दिया। जो यूनिक ड्रेनेज सिस्टम था वो भी टूटना शुरू हो गया था। हर जगह कंफ्यूजन कंफ्यूजन हो गई थी। जो स्कॉलर्स थे उन्होंने क्या कर दिए थे, चार रीजंस बताए गए हैं जिसकी वजह से जो डिक्लाइन हुआ वो हमारा सक्सेसफुल हो पाया।
एक तो यहाँ पे स्थिरता नहीं थी, ठीक है ना, स्टेबिलिटी नहीं थी, आ, आगामी थे वो लोग, ठीक है ना, जिसकी वजह से हड़प्पन सिविलाई हड़प्पन सिविलाइजेशन हमारी स्पॉइल हो गई। और जो सजेशन आता है रिवर्स का, रिवर्स हमारी सूखने लगी थी, ठीक है ना, जो डिफॉरेस्टेशन है वो हमारा स्टार्ट हो गया था। जो भी हमारे हिस्टोरियन फाइनल ब्लो जो थी हमारे सिविलाइजेशन की, आक्रमण होने लगा था यहाँ पे आर्यंस का, ठीक है ना, इसकी वजह से ही हमारे डिक्लाइन हुआ। कुछ नेचुरल क्लैमिटीज आ गई थी, जैसे अर्थक्वेक, फ्लड, ड्राउट्स, एपिडेमिक, ये सब कुछ हो गया था, जिसकी वजह से डिक्लाइन हो गया हमारी सिविलाइजेशन का। फाइनली आपका चैप्टर ख़त्म हो चुका है। किसी को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे इनबॉक्स में पूछ सकता है। Bye bye.